Hello everyone and welcome back to your new video of Study Hub. तो एक और current affairs का टॉपिक है हम लोग के पास जो कि एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हम लोगों को पता है कि वर्ल्ड का जो भी डे सेलिब्रेट किया जाता है ग्लोबली इंटरनेशनल वाला, वो एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो आज का डेट है 8 जून, है ना। तो 8 जून जो है सो world ocean day है, ओके, world ocean day है। तो इसके बारे में हम लोग आज डिटेल पढ़ेंगे इसके बारे में, ठीक है। ये स्टार्ट कब हुआ था, इसको स्टार्ट करने का क्या लक्ष्य था, ये सारा चीज़ आज हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। तो देखो यार, फर्स्ट टाइम कनाडा का गवर्नमेंट जो है, कनाडा का गवर्नमेंट, ठीक है, कनाडा का जो गवर्नमेंट है वो उन्नीस सौ बानवे में रियो डी जेनेरियो में एक अर्थ समिट हो रहा था, ठीक है, अर्थ समिट, ठीक है, अर्थ समिट हो रहा था वहाँ पे। तो कनाडा गवर्नमेंट का ये दिया हुआ था, ये क्या बोलते एक तरह से रखा था इसके सामने, सबके सामने, कि हम लोग को world ocean day एक तरह से मनाना चाहिए, ठीक है। विश्व महासागर दिवस की एक तरह से अवधारणा जो है सो वहाँ पे प्रस्ताव किया गया था, ठीक है। बाद में जा कर के 2008 से ये world ocean day सेलिब्रेट होना स्टार्ट हुआ है, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है कि कब स्टार्ट हुआ है world ocean day, 2008 में, ठीक है, 2008 में स्टार्ट हुआ है। और फिर उसके बाद अगर हम इसके बारे में और जानने का कोशिश करेंगे अगर, ठीक है, तो इससे इसको मतलब कि स्टार्ट कौन कौन सा किया है, तो ocean project, ocean project, ocean project और वर्ल्ड ओशन नेटवर्क के द्वारा ये स्टार्ट हुआ था, वर्ल्ड ओशन नेटवर्क के द्वारा ये स्टार्ट हुआ था, ठीक है। अब हमेशा की तरह अगर कोई भी डे सेलिब्रेट होता है यूएन के द्वारा तो कुछ ना कुछ थीम होता है। तो इस बार 2020 का जो थीम है वो है innovation, innovation for a sustainable, sustainable ocean, ठीक है। वीडियो में बने रहो यार, मैं लास्ट में 5 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बता दूंगा इससे, इस current affairs से जो एग्जाम्स में आएंगे, ठीक है। अगर मैंने कहा कि ये current affairs एग्जाम में इंपॉर्टेंट है तो मैं 5 क्वेश्चन आप लोगों को बता दूंगा कि कौन-कौन सा एग्जाम में पूछेगा, ठीक है। तो ये हो गया। उसके बाद हम लोग देख लेते हैं इसका कुछ ओवरव्यू। ये मैंने आपको दे दिया, एक ब्रीफली रफ दे दिया, ठीक है, रफली एक एजुकेट कर दिया मैंने आप लोगों को इसके बारे में। तो अब हम लोग इसको अच्छा से पढ़ लेते हैं, ठीक है। 8 जून 2009 को पहला विश्व महासागर दिवस मनाया गया था। इसके बाद से प्रतिवर्ष 8 जून को विश्व महासागर दिवस मनाया जाता है। यह दिवस सन उन्नीस सौ में रियो डी जेनेरियो में हुए पृथ्वी ग्रह नामक फोरम में प्रतिवर्ष विश्व महासागर दिवस मनाने के फैसले के बाद और सन 2008 में संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा इस संबंध में आधिकारिक मान्यता दिए जाने के बाद मनाया जाने लगा। ठीक है, 2008 में उसे क्या मिला था, मान्यता मिल गया था और 2009 में इसे सेलिब्रेट करना शुरू कर दिया गया था। विश्व महासागर दिवस मनाने का प्रमुख कारण विश्व में महासागर के महत्व और उनकी वजह से आने वाली चुनौतियों के बारे में विश्व में जागरूकता पैदा करना है। इसके अलावा महासागर से जुड़े पहलुओं जैसे खाद्य सुरक्षा, जैव विविधता, पारिस्थितिक संतुलन, साम-, सामुद्रिक संशोधन के अंधाधुंध उपयोग, जलवायु परिवर्तन आदि पर प्रकाश डालना है। ठीक है, ये मेन एम है world ocean day सेलिब्रेट करने का। उसके बाद अगर हम लोग आगे बढ़े, हर साल विश्व महासागर दिवस में पूरे विश्व में महासागर से जुड़े विषयों में विभिन्न प्रकार के आयोजन किए जाते हैं जो महासागर के सकारात्मक और नकारात्मक पहलुओं के प्रति जागरूकता पैदा करने में मुख्य भूमिका निभाते हैं। ठीक है यार, देखो अग-, अगर आप लोगों को अभी तक पता नहीं चला कि ये OCEAN DAY क्यों मनाया जाता है, तो हम लोगों को पता है हम लोगों का ओशन जो है, ठीक है, महासागर जो है, सो बहुत ही मतलब कि क्या पता है पॉल्यूशन हो रहा है। ठीक है, पॉल्यूट हो रहा है। सबसे पहला बात तो बहुत सारा पॉल्यूशन हो रहा है। कहीं कहीं हम लोग देखते हैं कि ऑयल लीक हो जाता है। ठीक है, फिर ह्यूमन वेस्टेज, ह्यूमन वेस्टेज होता है। उसके बाद फिर यार प्लास्टिक, सबसे बड़ा प्लास्टिक वेस्टेज जो कि बाद में जा कर के हम लोग के ओशन में छोड़ दिया जाता है ना, प्लास्टिक वेस्टेज। फिर यार फैक्ट्री से निकला हुआ रेसिड्यू जो होता है, फैक्ट्री से बहुत सारा रेसिड्यू होता है जो नदी के, नदी से जुड़ता है, फिर जा कर के लास्ट में कहाँ गिरता है, समुद्र में गिरता है। ठीक है, तो यार ये सब जो हो रहा है पॉल्यूट, समुद्र तो पॉल्यूट हो रहा है, ठीक है, पॉल्यूट हो रहा है, तो यार ये पॉल्यूशन आखिरकार हार्म किसको कर रहा है, सारे मरीन लाइफ को हार्म कर रहा है ना, सारे मरीन लाइफ को हार्म कर रहा है। जितने भी मरीन लाइफ है, हम लोग आए दिन सुनते रहते हैं कि वेल जो है सो अपने आप मर करके आ गया है सतह पर, इधर बीच पर। ठीक है, बहुत सारे लॉस होते हैं हम लोगों के ओशंस में यही सब के कारण। तो यही है कि ये सब चीज़ों पे ध्यान देना ही इसका मोटो है main world ocean day celebrate करने का। ठीक है, समुद्र के महत्व और उनकी वजह से आने वाली चुनौतियों के बारे में लोगों को जागरूक करने के लिए हर साल 8 जून को विश्व महासागर दिवस मनाया जाता है। इस खास दिवस का मुख्य उद्देश्य महासागर के सकारात्मक और नकारात्मक पहलुओं के प्रति जागरूकता फैलाना है। ये सब हम लोगों ने देख लिया। उसके बाद अगर हम लोग आगे पहुंचेंगे, तो विश्व महासागर दिवस के खास मौके पर लोग समुद्र तट की सफाई और इससे जुड़े अन्य आयोजन में भाग लेते हैं। इस खास दिवस पर समुद्री जीवन को नुकसान पहुंचना पहुंचाने वाले गतिविधियों जैसे अपतटीय तेल ड्रिलिंग, प्लास्टिक प्रदूषण को समाप्त करने के लिए कई जगह मार्च भी निकाले जाते हैं। ठीक है, तेल ड्रिलिंग से काफ़ी पॉल्यूशन होता है, प्लास्टिक भी पॉल्यूट करता है काफ़ी तरह से ओशन में। समुद्र अधिकांश ऑक्सीजन, भोजन और हवा प्रदान करते हैं और हमारी जलवायु को स्थिर रखने में मदद करते हैं। इतना ही नहीं, समुद्र व्हेल मछली और अन्य जीवों जैसे अद्भुत जानवरों को जानवरों और पारिस्थितिक तंत्र के लिए घर भी हैं, जो पृथ्वी को रहने लायक शानदार जगह बनाते हैं। लेकिन मानवीय लेकिन मानवीय घटनाओं की वजह से समुद्री वातावरण को खतरा का सामना करना पड़ रहा है। ठीक है, अभी जो भी ओशन में मरीन लाइफ डिस्टर्ब होता है, ठीक है, ये किसके द्वारा होता है? ऑफ कोर्स हम ही लोग के कारण होता है, हम ही लोग का पॉल्यूशन है सारा जो जा कर के ओशन में मिलता है और मरीन लाइफ वहाँ का डिस्टर्ब होता है। ठीक है, बहुत सारे आए दिन न्यूज़ भी सुनना पड़ता है कि यार किसी भी फ़िश या फिर डॉल्फिन के गर्दन पे है जो है सो वायर लपटा गया था, नेट से जो है सो उन लोग का गला में नेट फंस गया था या फिर चोक हो गए थे वो लोग, है ना। इसी तरह से बहुत सारे न्यूज़ आते रहते हैं जो कि हार्म करता है उन लोगों को। एक रिपोर्ट के मुताबिक हर साल करीब आठ मिलियन मीट्रिक टन प्लास्टिक दुनिया के महासागरों में जाता है। कितना जाता है? आठ मिलियन मीट्रिक टन। इस जगह से दुनिया दिन पर दिन समुद्र में प्लास्टिक की वृद्धि हो रही है और समुद्र में प्रदूषण फैल रहा है। नॉर्थ वेस्ट पैसेज और आर्कटिक के अन्य हिस्से भी समुद्री प्रदूषण से प्रभावित हैं। समुद्र में तैरने वाले प्लास्टिक से हर साल एक मिलियन से ज़्यादा जलीय जीव और पक्षियों की मृत्यु हो जाती है। ठीक है, ये पॉइंट आप लोग नोट कीजिए। ठीक है, सबसे ज़्यादा अभी जो है हार्म इसी से हो रहा है, प्लास्टिक पोल्यूशन। ठीक है, समुद्र में बढ़ते प्लास्टिक का जीवों के पर बहुत बुरा असर पड़ रहा है। वैज्ञानिकों ने समुद्र के सबसे प्रचुर प्रकाश संश्लेषक जीवाणुओं को रसायनों से उजागर किया जो प्लास्टिक की थैलियों से उत्पादित होते हैं। रसायनों के कारण बैक्टीरिया को बढ़ाने बढ़ने और ऑक्सीजन का उत्पादन करने में कठिनाइयाँ होती है। यह काफ़ी भयानक भयावह है क्योंकि बैक्टीरिया दस फीसदी ऑक्सीजन उत्पादित करती है जिससे हम सांस लेते हैं। उसके बाद अगर हम लोग आगे देखें तो ग्लोबल वार्मिंग से भी मछलियों को खतरा है। और ग्लोबल वार्मिंग किससे हो रहा है यार? ऑफ कोर्स हम ही लोग तो है, महान आदमी लोग, है ना। तो ग्लोबल वार्मिंग भी हो रहा है, उसके कारण भी मछलियों को खतरा है। देखो कैसे खतरा है। सो महासागर और उनमें मौजूद जीवों को जलीय परिवर्तन से भी खतरा है। एक अध्ययन से यह बात सामने आई कि समुद्र में बढ़ते तापमान के कारण पहले से ही मछलियों की आबादी कम हो रही है। रेडगर्स विश्वविद्यालय के नेतृत्व वाली टीम ने पाया कि 80 वर्षों में मछलियों की आबादी में औसतन 4.1 फीसदी की गिरावट आई है। 1930 से 2010 के बीच 1.4 मिलियन मीट्रिक टन मछलियां खो चुकी है। देखो, ठीक है, 80 वर्षों में कितना फोर पॉइंट फोर पॉइंट वन फीसदी जो है सो मछलियों की आबादी में औसतन गिरावट आई है, फोर पॉइंट वन फीसदी, ठीक है। देख करके तो लग रहा होगा सिर्फ चार ही परसेंट ना, लेकिन यार ये चार परसेंट बहुत ज़्यादा है, ठीक है। और ये बहुत ज़्यादा 1930 से लेकर के 2010 तक देख लो, जो कि अस्सी एटी ईयर्स का गैप है, ठीक है, ये एटी ईयर्स का गैप है, इसे ही आप लोग देख लो। इसके बीच में लगभग 1.4 मिलियन मैट्रिक टन मछलियाँ जो है सो खो चुकी है। महासागरीय वार्मिंग से व्यक्तिगत प्रजातियों को नुकसान नहीं पहुंचाता है, लेकिन इससे पूरा पारिस्थितिक तंत्र जो है सो बिगड़ जाता है। एक अध्ययन में पाया गया कि प्रतिवर्ष समुद्र में गर्म लहरें बढ़ती जा रही है। वैज्ञानिकों के अनुसार समुद्र में गर्म लहरें लगभग पचास फीसदी तक बढ़ गई है। देखो आप लोगों को ओवरव्यू मैंने दे दिया, ठीक है, world ocean day क्या है, इसे क्यों मनाया जाता है, कब स्टार्ट किया गया था, वगैरह वगैरह। मेन मेन क्वेश्चन अब हम लोग देख लेते हैं। फर्स्ट, इसे कब अनुमति मिला था, ठीक है, 2008। पहली बार कब मनाया गया था, 2009। world ocean day कब है, कब मनाया जाता है, 8 जून। तीन क्वेश्चन हो गया। उसके बाद हम लोग आगे देख लेते हैं, ठीक है, तीन क्वेश्चन मैंने बता दिया। उसके बाद कौन से सरकार ने इसका प्रस्ताव दिया था, कनाडा के सरकार ने, ठीक है। और कौन से समिट में दिया था, कौन से समिट में दिया था, पृथ्वी ग्रह या फिर अर्थ समिट, है ना, पृथ्वी ग्रह या फिर अर्थ, अर्थ समिट, ठीक है। यार ये था, आपको मैंने पांच क्वेश्चन इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट बता दिया है। और जो भी एग्ज़ाम देते हो आप लोग, उन लोगों को पता होगा कि ये सब पूछता है ना, डेट वगैरह पूछता है, ठीक है। तो यार ये था current affairs का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक था जो हम लोगों ने कवर कर लिया, ठीक है। I hope कि अगर ये क्वेश्चन अब एग्जाम में आएगा तो आप लोग छूटेगा नहीं आप लोगों से, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगा होगा तो यार लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ऐसे कंटेंट्स आपको मिलते रहेंगे। फिर मिलेंगे एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.